हेलो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में देखेंगे कक्षा पाँच विषय पर्यावरण एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका 2024-25। तो चलिए देखते हैं, आज की वीडियो में देखेंगे पाठ ग्यारह। पाठ ग्यारह में है सुनीता अंतरिक्ष में। तो चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन आता है आपका, सही विकल्प चुनकर लिखिए। आ नंबर में दिया है, पानी हमेशा ऊपर से नीचे की ओर बहने का मूल कारण है, तो आपको उत्तर में करना है पृथ्वी का खिंचाव। इसके बाद दूसरे में है, आपने टूटता तारा देखा होगा, यह टूटता तारा उल्का पिंड कहलाता है, इसके संबंध में सही कथन का चयन करें। तो आपका उत्तर होगा, तारा जो पृथ्वी के वायुमंडल में आते ही जल जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, श नंबर में है, नीचे दी गई नीचे दी गई आकृतियों में चंद्रमा की विभिन्न कलाएं प्रदर्शित की गई है, जिसमें काला भाग प्रका काला भाग प्रकाशित है, तो आप बताइए कि पूर्णिमा से अमावस्या और चंद्रमा की स्थिति से पैटर्न के लिए कौन सा विकल्प सही है। तो आपको उत्तर में करना है, पहला नंबर आपका सही होगा, ख गा का घ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका दा नंबर। दा नंबर में है, तारे रात में ही क्यों दिखाई देते हैं, तो आपको उत्तर में करना है, सही उत्तर हो जाएगा आपका दूसरा, दिन में सूरज की रोशनी में छुप जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका रिक्त स्थानों वाले प्रश्न। तो आपको पहले में भरना है ग्लोब, दूसरे में भरना है आपको उल्का पिंड, और तीसरे में भरना है आपको बुलबुले, और चौथे में भरना है आपको पानी। आप इस तरह भर लीजिएगा। इसके बाद आता है आपका अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक दूसरा में है, पृथ्वी अगर ग्लोब जैसी गोल है तो समुद्र का पानी कैसे भरा हुआ रहता है, तो आपको उत्तर में लिखना है गुरुत्वाकर्षण बल के कारण। तीसरा में है, चांद से जुड़े हुए कोई दो त्योहारों के नाम लिखिए, तो आपको लिखना है करवा चौथ, ईद। चौथा में है, चांद पर उतरने वाले सबसे पहले व्यक्ति का नाम क्या है, तो आपको उत्तर में करना है नील आर्मस्ट्रांग। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका पांचवें में है, पूर्णमासी को चंद पूर्णमासी को चांद कैसा दिखता है, चित्र बनाओ। तो आपको उत्तर में लिखना है चांद पूरा गोल दिखाई देता है पूर्णिमा के दिन, और यहाँ पे आपको चांद का जो है, यहाँ पे आप चांद का चित्र बना लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक छः में है, अंतरिक्ष में यदि पानी की बोतल खुल जाए और पानी गिर जाए तो पानी का क्या होगा। उत्तर में करना है पानी बुलबुलों की तरह इधर उधर उड़ता फिरता है। साथ में सुनीता विलियम्स कहती है, अंतरिक्ष से पृथ्वी को देखने पर सिर्फ समुद्र और ज़मीन ही दिखाई देते हैं, देश नहीं। ऐसा क्यों? तो आपको उत्तर में करना है क्योंकि अंतरिक्ष पृथ्वी से बहुत दूर है, इसलिए समुद्र और ज़मीन ज़मीन ही दिखाई देता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका प्रश्न क्रमांक आठ। आठ में है, ग्लोब को देखकर आप क्या क्या जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। आपको उत्तर में करना है किसी स्थान विशेष को देख सकते हैं, नदियों और देशों की सीमाओं को देख सकते हैं। इसके बाद आता है आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक नौ में है।
सुनीता विलियम्स बताती है कि अंतरिक्ष में रहना बहुत ही मज़ेदार था, परंतु मुश्किल भी। अंतरिक्ष अंतरिक्ष की कोई पांच ऐसी बातें लिखिए जो पृथ्वी पर हमारे अनुभवों से अलग हो। तो आपको उत्तर में करना है, पहला पॉइंट है एक जगह टिक कर बैठ ना पाना, दूसरा है उड़ उड़ते हुए खाना खाना, तीसरा है चल ना पाना, हर समय तैरते रहना, चौथा है कंघी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, पांचवा पॉइंट है हाथ मुंह धोने के लिए बुलबुलों को पकड़कर कपड़ा गीला करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका दसवें में है, सोचो कि तुम्हारी क्लास एक अंतरिक्ष यान बन गई है। यह अंतरिक्ष यान पृथ्वी का चक्कर लगा रही है। इस परिस्थिति में निम्न निम्न प्रश्नों के उत्तर लिखो। तो आपका पहला प्रश्न दिया है, आपके हाथ से पेंसिल टूट जाए तो क्या होगा? आपको उत्तर में करना है, क्लास अगर अंतरिक्ष है तो हाथ से पेंसिल टूट जाए तो वह क्लास में उड़ती रहेगी, ज़मीन पर नहीं गिरेगी। दूसरे क्वेश्चन में है, आपके बालों का क्या हाल होगा? उत्तर करना होगा, हमारे बाल खड़े हो जाएंगे, हमें कंघी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, लंच टाइम में लंच करने लंच करने में क्या दिक्कत होगी? तो आपको उत्तर करना है, लंच के पैकेट हवा में उड़ते रहेंगे, हम हवा में तैरते उड़ते हुए लंच बॉक्स को पकड़ेंगे। इसके बाद आता है आपका प्रोजेक्ट कार। यहाँ पे प्रोजेक्ट कार में आपका दिया है, चांद निकलने का एक सप्ताह तक, चांद निकलने का एक सप्ताह तक का समय नोट करिए एवं हर दिन के चांद का चित्र भी बनाइए। तो इसको जो है, इस क्वेश्चन का जो आंसर है आप अपने क्लास टीचर से पूछ के कर लीजिएगा। ये था आपका लास्ट क्वेश्चन। यहाँ पे हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।